Hello dear students, so I hope geometrical isomerism के मेरे लेक्चर नंबर वन एंड टू आप लोगों ने देख लिया होगा। तो Geometrical isomerism का ये है lecture number 3 and I welcome you to this lecture. So dear students, थोड़ा सा कुछ रिवाइज कर लेते हैं हमारे लास्ट टू लेक्चर्स का कॉन्सेप्ट। तो देखिए यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि ये वाला कंपाउंड क्या Geometrical isomerism एग्जिबिट करेगा, तो आंसर होगा यहाँ पे नो, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये दोनों एटम सेम है, ठीक है। तो जो रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम है यहाँ पर, ओके, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम है, इसके अबाउट ये जो ग्रुप्स हैं ये आइडेंटिकल अगर होते हैं तो ऐसे मॉलिक्यूल्स Geometrical isomerism शो नहीं कर सकते हैं, ओके। सो डियर स्टूडेंट्स, अगर हमसे इस मॉलिक्यूल में पूछा जाए क्या यहाँ पर Geometrical isomerism शो होगा, तो देखते हैं, चेक करते हैं। देखिए इस सी डबल बॉन्ड सी के अबाउट तो आप देख सकते हो आइडेंटिकल एटम्स हैं, तो यहाँ पर ये जो है सी डबल बॉन्ड सी, इसके अबाउट Geometrical isomerism शो नहीं हो सकता है। फिर इस सिस्टम के अबाउट देखते हो तो यहाँ पर है ट्रिपल बॉन्ड, तो ट्रिपल बॉन्ड के अबाउट भी Geometrical isomerism नहीं होता है, और यहाँ पर भी सी ट्रिपल बॉन्ड सी है, यहाँ पर भी Geometrical isomerism नहीं होता है, ओके। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि इस मॉलिक्यूल में no Geometrical isomerism will be observed. Now dear students, अगर यहाँ पर हमसे पूछा जाए क्या इस मॉलिक्यूल में Geometrical isomerism मिलेगा या फिर नहीं, तो देखिए यहाँ पर तो है ट्रिपल बॉन्ड, तो यहाँ पर Geometrical isomerism नहीं मिलेगा, यहाँ पर भी नहीं मिलेगा, लेकिन ये आप देख सकते हो एक रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम है, और यहाँ पर ये दोनों ग्रुप्स डिफरेंट है, ओके, ये दोनों ग्रुप्स डिफरेंट है और यहाँ पर ये दोनों ग्रुप्स भी डिफरेंट है। तो रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम जैसे सी डबल बॉन्ड सी में अगर ग्रुप्स डिफरेंट हो, ए और बी मतलब नॉट इक्वल, और यहाँ पर भी इसी तरह से डिफरेंट ग्रुप्स हों, तो ऐसे सिस्टम जी आई या Geometrical isomerism शो कर सकता है। तो ये molecule definitely Geometrical isomerism शो करेगा। ना अगर इस मॉलिक्यूल के लिए हमको चेक करना हो क्या यहाँ पे Geometrical isomerism मिलेगा, तो देखिए ये रहा रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम, बट यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये ग्रुप्स हैं आइडेंटिकल और यहाँ पर भी है आइडेंटिकल, ठीक है, तो ये Geometrical isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा। ना अगर इस मॉलिक्यूल में हमको चेक करना हो क्या यहाँ पे Geometrical isomerism मिलेगा, तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम तो देख सकते हो ये है डबल बॉन्ड, तो यहाँ पर देखोगे तो हाइड्रोजन है और ये हाइड्रोजन है, तो यहाँ पर नहीं मिलेगा। इसी तरह से यहाँ पर भी हाइड्रोजन है और यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, तो ये जो मॉलिक्यूल है ये Geometrical isomerism शो नहीं करेगा। नाउ डियर स्टूडेंट्स, अगर इस क्वेश्चन में हमसे पूछा जाए क्या ये मॉलिक्यूल Geometrical isomerism शो करेगा, तो देखिए इस साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, तो ये तो Geometrical isomerism इस रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम के अबाउट पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर इधर हम देखते हैं तो देखते हैं क्या हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर एक हाइड्रोजन है और ये एक ग्रुप मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक ग्रुप तो ये पूरा है और दूसरा ग्रुप ये रहा। तो ये जो रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम है हमारा, यहाँ पर जी आई ऑब्जर्व होगा, तो ओवरऑल येस ये मॉलिक्यूल Geometrical isomerism शो करेगा।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इसमें अगर हमको ए बी और सी इनमें चेक करना है कि Geometrical isomerism किसमें मिलेगा हमको। तो देखिए ए वाले में अगर हम देखें तो आप ये जो सी डबल बॉन्ड ओ देख रहे हो, तो इस सी डबल बॉन्ड ओ के अबाउट ये ऑक्सीजन जो है इस पर तो दो लोन पेयर है, आइडेंटिकल होगा एक तरीके से, तो कभी भी सी डबल बॉन्ड ओ के अबाउट आपको Geometrical isomerism देखने को नहीं मिलता है। ओके, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर्स में भी डिस्कस करा है, I hope आपने वहाँ पर वो लेक्चर्स देखे होंगे। अब बी में अगर हम देखते हैं तो देखिए ये हाइड्रोजन है और ये हाइड्रोजन है, तो आइडेंटिकल ग्रुप्स हो गए रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम के अबाउट, तो यहाँ पर भी देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर सी वाले में हम देखें तो सी वाले में अगर हम देखें तो ये साइक्लो अल्केन है और यहाँ पर ये जो दो मिथाइल ग्रुप्स हैं ये सिस और ट्रांस, मतलब दोनों वेज पर हो सकते हैं इस तरह से, ये वेज पर और ये भी वेज पर, तो ये हो गया आपका सिस। और अगर एक वेज पर है और एक डैश पर है, ठीक है, कुछ इस तरह से, यहाँ पर अगर सपोज ये सी एस थ्री और इस तरह से ये सी एस थ्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रांस, ठीक है। सो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, यस ये वाला जो कंपाउंड है सी वाला, ये Geometrical isomerism शो कर सकता है। So dear students, next question है हमारा ये, यहाँ पर हमको तीन मॉलिक्यूल दे रखे हैं ए बी एंड सी, और हमको चेक करना है कि कहाँ पर जी आई एग्जिबिट करेगा कहाँ पर नहीं करेगा, ठीक है। तो अगर हम फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर देखें, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो सी डबल बॉन्ड सी है इसके अबाउट आप देखोगे तो हाइड्रोजन है और यहाँ पे हाइड्रोजन है, तो आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं, इस सी डबल बॉन्ड सी के अबाउट जी आई एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो अगर हम यहाँ पर देख लें तो देखिए यहाँ पर क्या है, ये लोन पेयर है नाइट्रोजन पे, ठीक है। तो इसके अबाउट अगर हम देखते हैं तो ये जो सी डबल बॉन्ड एन है, ओके, इसके अबाउट अगर आप देखोगे तो एक तो ये ग्रुप है और एक क्या है यहाँ पे हाइड्रोजन, और दूसरा सी डबल बॉन्ड एन के अबाउट देखोगे तो एक तरफ है लोन पेयर और एक तरफ है ये सी एस थ्री ग्रुप, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि ये दोनों भी डिफरेंट ग्रुप्स हैं और यहाँ पर ये दोनों भी डिफरेंट ग्रुप्स हैं, तो ये आपका जी आई शो करेगा। बी में अगर हम देखें तो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी के अबाउट दो आइडेंटिकल ग्रुप्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं, तो दो आइडेंटिकल ग्रुप्स होने के कारण यहाँ पर Geometrical isomerism नहीं मिलेगा। सी में अगर हम देखते हैं तो इस double bond C double bond N के अबाउट यहाँ मिथाइल है, यहाँ पर इथाइल है, तो डिफरेंट ग्रुप्स हैं, और यहाँ पर आप देखोगे तो एक लोन पेयर है और एक है ओ एच ग्रुप, तो यस यहाँ पर भी Geometrical isomerism आपको देखने को मिलेगा। तो इन शॉर्ट ए और सी यहाँ पर आपको जी आई देखने को मिलेगा। सो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपसे पूछा जाए क्या ये मॉलिक्यूल Geometrical isomerism एग्जिबिट करेगा, तो आपका आंसर होगा नो, क्योंकि ये है साइक्लोहेक्सीन और साइक्लोअल्कीन में हम लोग देख चुके हैं कि जहाँ पर कार्बन एट या एट से ज़्यादा होंगे वहाँ पर Geometrical isomerism एग्जिबिट होता है। ओके, बट अगर यहाँ पर इस तरह से दो मिथाइल ग्रुप आ जाएँ, ये आप देख सकते हो C S three C S three groups आ गए, ओके। क्या इस मॉलिक्यूल में Geometrical isomerism एग्जिबिट हो सकता है? तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये अगर हम देखेंगे तो ये एस पी थ्री कार्बन पे लगा हुआ है, ठीक है, ना कि इस कार्बन पे, ठीक है। ये जो कार्बन है यहाँ पर नहीं लगा हुआ है, ये मिथाइल ग्रुप्स यहाँ पर लगे हुए हैं। तो एक तरीके से आप देखिए साइक्लो अल्केन वाली प्रॉपर्टी, ओके। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि ये जो सी एस थ्री ग्रुप्स हैं, ये जो दोनों सी एस थ्री ग्रुप हैं, ये वेज पर भी हो सकते हैं, ओके, और दोनों वेज पर होंगे तो सिस हो जाएगा, और एक अगर वेज पर होगा और एक अगर डैश पे होगा तो ट्रांस हो जाएगा, ठीक है। तो it means यहाँ पर Geometrical isomerism इस मॉलिक्यूल में एग्जिबिट हो सकता है, ओके। वहीं पर अगर सपोज ऐसा कोई मॉलिक्यूल हो जाए जैसे ये C S three C S three, तो ये Geometrical isomerism शो नहीं करेगा, ओके। या फिर इस टाइप से कोई मॉलिक्यूल हो जाए आपके पास में, डबल बॉन्ड, यहाँ पर सी एस थ्री और यहाँ पर सी एस थ्री, तो देखिए ये तो C S three C double bond C के साथ में जुड़ा हुआ है, तो इसके अबाउट तो होगा नहीं। और यहाँ पर अगर हम देखें इस कार्बन पे, ठीक है, ये जो एस पी थ्री वाला है, इसके अबाउट वेज डैश हो सकता है, बट कंपेयर आप किससे करोगे, है ना। तो कोई एस पी थ्री कार्बन पे इनमें से अगर होता कोई ग्रुप तो यस आंसर हो सकता था, जैसा कि यहाँ पर हमने देखा, बट इसमें Geometrical isomerism एग्जिबिट नहीं होगा, इसमें भी नहीं होगा और इसमें भी नहीं होगा। चलिए अब साइक्लोअल्कीन का मैंने लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करा। अगर ऐसा आपके पास में कोई मॉलिक्यूल हो जाए तो आप बताइए यहाँ पर होगा क्या, Geometrical isomerism एग्जिबिट करेगा क्या? तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो इस कार्बन पर अगर हम देखें तो दो आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं, तो अगर एक वेज पे होगा तो एक डैश पे होगा, तो इन शॉर्ट कोई भी आप डिफरेंस पता नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर आइडेंटिकल ग्रुप्स होने की वजह से ये मॉलिक्यूल Geometrical isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा, ठीक है। वहीं पर अगर मैं एक और मॉलिक्यूल लूँ, जैसे कि ये आप देख सकते हो, अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें इस कार्बन पे, ठीक है, तो इस कार्बन पर दो डिफरेंट ग्रुप हैं, एक मिथाइल है और एक इथाइल है। तो यस यहाँ पर Geometrical isomerism एग्जिबिट होगा क्योंकि एक ग्रुप यहाँ पर है और एक आप इनमें से किसी को भी ले लीजिए, जैसे कि मिथाइल को अगर ले लेंगे तो मिथाइल अगर दोनों के दोनों वेज पे होंगे तो सिस, अगर एक डैश पर होगा एक वेज पे होगा तो आपका ट्रांस। इन शॉर्ट यहाँ पर आपको Geometrical isomerism मिलेगा, ठीक है। वहीं पर अगर हम ये मॉलिक्यूल ले लें लेट से, तो फिर से वही हो जाएगा आंसर कि यहाँ पर नहीं मिलेगा क्योंकि इस कार्बन पर आपको दो आइडेंटिकल ग्रुप्स यहाँ पर मिल जाते हैं। साथ में आपका लिंकेज भी देखोगे तो आप इस साइड से या फिर इस साइड से सेम है, ठीक है। तो इन एनी वे दो ग्रुप आइडेंटिकल आपको मिल जाते हैं जिस कार्बन के अबाउट आप चेक कर रहे हो। तो यस, सॉरी, यहाँ पर क्या मिल जाएगा, नो Geometrical isomerism यहाँ पर नहीं मिलेगा, ओके। तो इन तीनों में से सिर्फ ये वाला जो मॉलिक्यूल है इसमें Geometrical isomerism आपको देखने को मिलेगा।
तो देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसमें हमें आइडेंटिफाई करना है अमॉन्ग these four option कि Geometrical isomerism हमको कहाँ पर मिलेगा। तो देखिए पहला ऑप्शन अगर हम देखें तो देखिए सी डबल बॉन्ड एन, तो देखिए इस सी के अबाउट यहाँ पर भी इथाइल ग्रुप है और यहाँ पर भी इथाइल ग्रुप है, तो यहाँ पर नहीं मिलेगा। इस सी डबल बॉन्ड ओ को देखते हो तो यहाँ पर ओ पर आइडेंटिकल लोन पेयर है, इसलिए यहाँ पर भी नहीं मिलता है। सी डबल बॉन्ड ओ के अबाउट यहाँ पर कोई भी ग्रुप्स हो सकते हैं, बट क्योंकि यहाँ पर दो लोन पेयर होने की वजह से आप डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पाओगे, तो यहाँ पर Geometrical isomerism नहीं मिलता है। For the same reason D option पे भी नहीं मिलेगा। सी ऑप्शन में अगर आप देखोगे तो देखिए सी डबल बॉन्ड एन है, ओ एच है, यहाँ पर लोन पेयर रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर दो डिफरेंट ग्रुप है, एक सी एच थ्री है और एक है सी टू एच फाइव। तो येस, सी ऑप्शन यहाँ पर आपको Geometrical isomerism शो करेगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो A B C and D four molecules. इन सभी में अगर हमको चेक करना है कि कौन सा मॉलिक्यूल Geometrical isomerism शो नहीं करेगा, तो देखिए पहला वाला अगर आप देखो तो लोन पेयर यहाँ पे सेम साइड पे, इसी तरह से अपोजिट साइड पे हो सकता है, ठीक है, तो ये शो करेगा येस। बी वाले में देखोगे तो hydrogen hydrogen identical groups opposite side पे, ट्रांस सेम साइड पे आ जाएगा तो सिस, तो येस बी भी शो करेगा। सी वाले में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर ये लोन पेयर है और ये है ओ एच। लोन पेयर और फिनाइल ग्रुप यहाँ पर अपोजिट साइड पर हैं, लोन पेयर और फिनाइल सेम साइड पे आ सकते हैं, जिस वजह से उनका रिलेटिव डिस्टेंस, अ, क्या होगा, डिफरेंट हो जाएगा, है ना। दो अलग-अलग स्ट्रक्चर, मतलब सी डबल बॉन्ड एन और लोन पेयर अगर ऊपर आ जाए, ओ एच नीचे आ जाए, और फिनाइल के आप देखिए आप सेम साइड पे लोन पेयर आ चुका है, तो यहाँ पर ये दोनों ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं, तो येस सी में भी मिलेगा। डी में अगर हम देखें तो देखिए आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं इस सी डबल बॉन्ड ओ के अबाउट, मतलब रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम के अबाउट, जिस कारण से यहाँ पर ये जो डी मॉलिक्यूल है ये Geometrical isomerism शो नहीं कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर आपको ये चार मॉलिक्यूल दे रखे हैं और इसमें चेक करना है कि Geometrical isomerism किसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देखिए ये तो हो गए पाँच कार्बन, तो साइक्लोपेंटीन में नहीं मिलेगा। याद करिए हमने पढ़ा था कि साइक्लोअल्कीन में जहाँ पर number of carbon greater than और इक्वल टू एट होंगे, यहाँ पर आपको जी आई मिलेगा, किसमें, साइक्लोअल्कीन में। तो यहाँ पर तो पाँच कार्बन है, नहीं मिलेगा, छः कार्बन है, नहीं मिलेगा, चार कार्बन है, नहीं मिलेगा, टेन कार्बन है, तो येस ये मॉलिक्यूल Geometrical isomerism शो कर सकता है। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक अल्कीन है, इसमें थ्री ईन्स है, मतलब ट्राई ईन है, और यहाँ पर अगर इन डबल बॉन्ड्स की पोजीशंस को मैं लेट से एक्स और यहाँ पर लेट से वाई और इसको जेड से रिप्रेजेंट कर दूँ, तो क्वेश्चन यहाँ पर हमको ये है कि हमको पता करना है कि Geometrical isomerism जो हमको एक्स वाई जेड पर अगर मिलता है तो ये किस टाइप का होगा, मतलब सिस ट्रांस में से किस टाइप का होगा Geometrical isomerism.
तो देखिए रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम हमको X Y Z three positions पे मिल रहा है। एक्स पोजीशन पर आप देखोगे तो हाइड्रोजन यहाँ पर है, हाइड्रोजन यहाँ पे है, तो सेम साइड पर है, तो एक्स पर क्या हो जाएगा, सिस। ओके, वाई पर अगर हम देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो हाइड्रोजन यहाँ पर रहेगा और एक हाइड्रोजन यहाँ पर रहेगा, तो सेम साइड पर है तो वाई पर भी सिस रहेगा। जेड पर अगर आप देखोगे तो देखिए एक हाइड्रोजन यहाँ रहेगा और एक हाइड्रोजन यहाँ रहेगा, तो अपोजिट साइड पर है तो जेड वाला क्या हो जाएगा, ट्रांस हो जाएगा। ओके, तो एक्स पर सिस, वाई पर सिस और जेड पर ट्रांस हो जाएगा। सो डियर स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन है इसमें हमारे पास में चार मॉलिक्यूल हैं, A B C and D. हमसे पूछा गया है कि यहाँ पर किस मॉलिक्यूल में cis trans isomerism मिलेगा। cis trans isomerism मतलब सिंपली वो कह रहा है कि Geometrical isomerism किसमें आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए ए में अगर आप देखते हो तो ये है restricted rotation system, C double bond C, यहाँ पर हाइड्रोजन होगा, हाइड्रोजन होगा, तो यस यहाँ पर ये सिस है, ऐसी तरह से ट्रांस हो जाएगा, तो ए में आपको देखने को मिलेगा। बी अगर देखोगे तो साइक्लो अल्कीन है, कार्बन छः है तो मतलब एट से कम है, तो यहाँ पर Geometrical isomerism देखने को नहीं मिलेगा। सी में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन है, तो आइडेंटिकल ग्रुप है आपके यहाँ पर इस कार्बन पर, तो यहाँ पर भी नहीं मिलेगा। और डी में अगर आप देखते हो तो ये जो सी डबल बॉन्ड सी है इसके अबाउट भी आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं, तो यहाँ पर भी Geometrical isomerism देखने को नहीं मिलेगा। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट याद रखेंगे आप कि C double bond C, okay, इसके अबाउट जैसे हमने देखा ए बी ए बी, तो यहाँ पर ये सिस्टम क्या हो गया, सिस। ओके, यहाँ पर ए और ए अगर अपोजिट है तो ये क्या हो जाएगा, ट्रांस। ठीक है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितने हैं, यहाँ पर वन है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो वन पाई बॉन्ड है। तो अगर क्यूमुलिन मतलब कंटिन्यूसली अगर हम यहाँ पर इस तरह से पाई बॉन्ड लगाते जाएँ तो यहाँ पर कितने पाई बॉन्ड हैं, टू। तो इवन नंबर में नहीं, ऑड नंबर में। जैसे ऊपर वाले केस में अगर हम देखें तो इनमें पाई बॉन्ड कितने हैं, वन। तो ऐसे ही ऑड नंबर में आपको चेक करना है। तो यहाँ पर अभी दो हैं, तो अगर यहाँ पे थ्री है तो फिर ये सिस्टम जो हमने ऊपर बनाया है वैसा ही है। ओके, तो ये भी क्या होगा, सिस हो जाएगा। ठीक है, तो याद रखेंगे आप कि कितने पाई बॉन्ड होने चाहिए ऑड नंबर में। जैसे यहाँ पे वन टू थ्री, तो टोटल कितने हो गए, थ्री पाई बॉन्ड कंटिन्यूसली होना चाहिए। तो वही सारे रूल्स हैं कि आइडेंटिकल ग्रुप्स नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर ए और बी अलग अलग हैं, यहाँ पर भी अलग अलग हैं, और ए और ए सेम साइड पे है तो सिस हो जाएगा। इसी तरह से अगर यहाँ पर हम इसका ट्रांस बनाएँ तो यहाँ पर क्या होगा, ए और ये ए अपोजिट साइड पर है, तो ये क्या हो जाएगा इसका ट्रांस, एंड ऑब्वियसली बी यहाँ हो जाएगा, बी यहाँ पर हो जाएगा, जैसे ऊपर बी यहाँ पर, बी यहाँ पर, तो ये क्या हो जाएगा ट्रांस। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर अगेन हमारे पास में A B C and D four molecules हैं और हमको चेक करना है कि इनमें से कौन सा ऐसा मॉलिक्यूल है जहाँ पर Geometrical isomerism एग्जिबिट नहीं होगा। ओके, तो देखिए ए वाले में अगर आप देखोगे तो ये क्लोरीन जो है वेज और डैश पर हो सकते हैं, तो अगर यहाँ पर एक दोनों वेज पे हो जाएँ तो सिस, एक वेज पर एक डैश पर तो ट्रांस, तो यहाँ पर तो आपको Geometrical isomerism देखने को मिलेगा, ठीक है। वहीं पर अगर बी में देखें तो यहाँ पर भी मिलेगा for the same reasons. C में अगर देखते हो तो यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, बट डी में अगर हम देखें तो ये दोनों आइडेंटिकल ग्रुप्स होने की वजह से अगर इनमें से एक वेज पर होगा तो एक डैश पर होगा, और यहाँ पर ये क्लोरीन है तो इसके रिस्पेक्ट में अगर आप देखोगे आइडेंटिकल ग्रुप होने की वजह से आप अगर पोजीशन को इंटरचेंज करोगे भी इन दोनों क्लोरीन के, तो भी आपको कोई भी रिलेटिव डिस्टेंस चेंज होता हुआ दिखाई नहीं देगा। So that's why D molecule जो है यहाँ पर Geometrical isomerism एग्जिबिट नहीं करेगा। तो आंसर होगा ऑप्शन डी। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन है कि सिस आइसोमर अमॉन्ग द फॉलोइंग कौन सा होगा। तो चलिए चेक करते हैं। ये हमारे पास तीन मॉलिक्यूल हैं, इनमें से हमें सिस आइसोमर ढूंढना है। तो देखिए यहाँ पर दोनों ब्रोमीन वेज पर है, सेम साइड पर है, तो ये हो गया सिस। यहाँ पर दोनों ब्रोमीन आपके डैश में है, बी में, तो ये भी हो गया सिस। यहाँ पर एक वेज पर है और एक डैश पर है, तो ये हो जाएगा ट्रांस। तो correct answer A and B. So dear students, जैसे सी डबल बॉन्ड सी के सेम साइड पर अगर ग्रुप्स होते हैं आइडेंटिकल, तो ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या बोल देते हैं, सिस। और सी डबल बॉन्ड सी के अबाउट या रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम के अबाउट अगर आइडेंटिकल ग्रुप्स अपोजिट साइड पे होते हैं तो हम क्या बोल देते हैं, ट्रांस। सिमिलरली अगर हमको नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन दिया हो और यहाँ पे लोन पेयर हो, ओके, तो लोन पेयर अगर है और लोन पेयर सेम साइड पर है तो यहाँ पर हम इसको नॉमेनक्लेचर में इसको नाम देंगे सिन, सिन नोटेशन देंगे। वहीं पर अगर लोन पेयर अपोजिट हो, जैसे यहाँ पर ये आप देख सकते हो अपोजिट, ठीक है, तो इसको क्या बोलोगे आप, इसको आप एंटी बोलोगे, ठीक है। तो यहाँ पर जब एन डबल बॉन्ड एन रहता है ना, तो इनको क्या बोलते हो आप, एजो कंपाउंड्स, ठीक है। तो ये एजो कंपाउंड्स हैं, ठीक है। जैसे कि अगर यहाँ पर हम फिनाइल लगा दें और ये भी फिनाइल, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे यहाँ पर सिन एजोबेंजीन, ओके। क्या बोलेंगे हम यहाँ पर इसको, सिन एजोबेंजीन यहाँ पर बोलेंगे। अब देखिए ऑक्साइम क्या होता है, जहाँ पर C double bond N O H होता है, ठीक है। तो अगर इसका स्ट्रक्चर हम ड्रॉ करें, सी डबल बॉन्ड एन और यहाँ पर लेट से लोन पेयर है और ये ओ एच है, ठीक है। तो यहाँ पर लेट से सी एस थ्री है और ये यहाँ पर एच है, ठीक है। तो देखिए ऑक्साइम में अगर आपको नॉमेनक्लेचर देखना है, ठीक है, तो हाइड्रोजन और ओ एच अगर ये सेम साइड पर है तो यहाँ पर इसको हम डेजिग्नेट करेंगे सिन की तरह, ओके। और अगर ये अपोजिट हो, मतलब सी डबल बॉन्ड एन और लेट से ये ओ एच और यहाँ पर एक लोन पेयर है, ठीक है, और यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर लेट से सी एस थ्री, तो इसमें हाइड्रोजन और ओ एच अपोजिट है तो हम इसको डेजिग्नेट करेंगे एन टी की तरह। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमको चार मॉलिक्यूल दे रखे हैं, A B C and D, और हमको बताना है कि ये जो साइक्लो अल्केन्स हैं ये सभी क्या हैं, साइक्लो अल्केन है, तो इसमें किस मॉलिक्यूल में आपको geometrical isomerism देखने को मिलेगा, मतलब cis trans isomerism कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको बताना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पर अगर फर्स्ट ऑप्शन देखते हो तो यहाँ पर तो सिर्फ एक ही ग्रुप है, आपको कंपैरिजन करना पड़ता है geometrical isomerism में रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन सिस्टम के अबाउट, ओके। तो यहाँ पर तो geometrical isomerism आपको देखने को नहीं मिलेगा। बी में अगर आप देखोगे तो आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं, आप कंपेयर किसी से कर नहीं पाओगे क्योंकि दो डिफरेंट कार्बन पर, जैसा कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में डिस्कस करा था, तो दो डिफरेंट कार्बन पर ग्रुप्स होना चाहिए। तो यहाँ पर तो सेम कार्बन पर आइडेंटिकल ग्रुप्स हैं, भले ही डिफरेंट भी हो जाते तब भी यहाँ पर geometrical isomerism देखने को नहीं मिलता क्योंकि सेम कार्बन पे, ठीक है। क्या कंडीशन है, डिफरेंट कार्बन पे होना चाहिए। चलिए सी में अगर आप देखो तो देखिए डिफरेंट कार्बन है, ये आप देख सकते हो, तो यहाँ पर आपको geometrical isomerism देखने को मिलेगा, मतलब cis trans isomerism देखने को मिलेगा। डी ऑप्शन में अगर आप देखो तो अगेन डिफरेंट कार्बन पर है, तो यहाँ पर भी आपको geometrical isomerism देखने को मिलेगा। तो C and D will be the answer. So that's all for the concept of geometrical isomerism. I hope आपको ये क्लियर हुआ। Thank you for watching. Please like, share and subscribe to my channel. And if you are having any doubts, please ask in comment box. Bye bye.